हेलो बच्चों, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे हैं और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे इस चैनल पर कहानियों की एक श्रृंखला चली हुई है। उसी श्रृंखला में आज एक नई कहानी लेकर आई हूँ जिसका नाम है सुंदर पंख। यह एक ज्ञानवर्धक कहानी है जिसे सुनकर आपको शायद कुछ नया सीखने को मिले और आप ये समझ पाएँ कि क्या चीज़ इस दुनिया में बहुत ज़रूरी है। तो आइए शुरू करते हैं कहानी। एक सुंदर चिड़िया एक कौवे के पास पेड़ पर बैठी थी। चिड़िया कौवे से बोली, ओह, तुम्हारे पंख कितने रूखे और काले हैं। इस पर कौवे को गुस्सा आया। चिड़िया फिर बोली, अरे, मेरे कोमल, चमकीले, सुंदर पंख देखो, कितने अच्छे लगते हैं। तुम्हारे सख्त और कठोर पंख तो बिल्कुल भद्दे लगते हैं। तब कौवा गर्व से बोला, भोली चिड़िया, मेरे ये पंख मुझे सर्दी, गर्मी से बचाते हैं। भयंकर ठंड पड़ने पर तुम्हारे ये सुंदर पंख तुम्हारी कोई सहायता नहीं करते। तुम ठंड में ठिठुरती हो, दुबकी बैठी रहती हो। लेकिन मैं अपने इन्हीं रूखे और सख्त पंखों से उड़कर पेड़ों पर जा बैठता हूँ और मीठे मीठे फल खाता हूँ। तो बताओ चिड़िया रानी, ऐसे कोमल और सजावटी पंखों का क्या लाभ? यह कहकर कौवा वहाँ से उड़ गया। तो समझ आया आपको कि हर इंसान की या हर प्राणी की कोई ना कोई खासियत, कोई ना कोई खूबी होती है। हमें अपनी खूबी की तुलना दूसरे की खूबी से नहीं करनी चाहिए। हमें नहीं पता कि उस इंसान की जो खूबी है वो उसके लिए कितनी महत्वपूर्ण है। जिस प्रकार से कौवे के काले और सख्त पंख उसे सर्दी, गर्मी और बाकी कठिनाइयों से बचाते हैं, उसी तरीके से जो कोमल चिड़िया के पंख हैं वो उसके लिए महत्वपूर्ण थे। तो हमें हमेशा दूसरों के जो गुण हैं और जो आ, उनकी उपस्थिति है उसे सराहन सराहना करनी चाहिए उसकी, ना कि उसमें कमियाँ निकालनी चाहिए। आशा करती हूँ आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी। अगर ये कहानी अच्छी लगी है तो इस पर लाइक कीजिए, इसे कमेंट कीजिए और ऐसी ही अच्छी कहानियों के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।